आप देख रहे हैं पीपीडी खबर नमस्कार पीपीडी खबर में आपका स्वागत है खबर एटा से है एटा सेहर के सरंगर नगर में सुक्रवार सनवार गिरात हुए सामुई घत्या कांड को लेकर क्या कहा है आई जी वडियाई जी डॉक्टर प्रीतिंदर सिंग ने आप स्वेम देखिए इस वीडियो में आज आप एटा आए आज आपने जो प्रीडित परवार है जिसके हैं पांच डेट बोडी मिली तो उनसे भी बारता की क्या बारता होई कुल मिला गए देखे पहले तो अधिकारियों के साथ बैटक की बीम एससपी और जिले के बाकी आफसर्स थे हमारे पुलिस आफसर्स थे जो हम करोना पैंडेमिक से जो हमारी व्रस्थाएं है जो हंमारा लॉकडाउन है लॉकडाउन के साथ-साथ जो स्क्लाइचन कैसे मिंटेन करनी हमारी लीचरेश देए बाकी हम आफसर्स की तुछ देिब फियंग धन से उसको हमें आगे ले जाना है उस पर जिले के आफसर किया गया है कि हमारी best possible जो investigation team है वो इसमें कारे करेगी forensic team को reconstruction of scene of crime के लिए भी बुलाया जाएगा और जो भी उनके post-mortem में विस्राइज प्रिजब हुएं उनको priority basis पे हम director official से बात करके उसको ensure करेंगे कि वो जल्दी से जल्दी उसके प्रिणाम आएं और साख्षिकत्र करते हुए जो भी हमारे पास साख्षिकत्र होंगे उस basis पे घटना के तैह तक पहुंचा जाएगा इन्वेस्टिकेशन की तैह तक पहुंचा जाएगा हमारा प्रयास रहेगा कि इस घटना करम को हम effectively evidence के basis पे किस तरह से इंसिडेंट हुआ किन कारणों से इंसिडेंट हुआ उसकी पूरी तया तक जाता है अभी तक को अभी तक पुलिस और परिजनों के परिजनों के परिजनों ने कहा है कि जो best possible investigating team आप लोग बनाएंगे हम चाहते हैं कि हमारा एक ही उदेश है कि विवेचना निश्पक्षों investigation निश्पक्षों और साक्षों के अधार पे जल से जल उसका परदा फाश हो डियाई जी साहब भी पुलिस और परिजनों के बीच में अक्त्या और आत्मत्या का मामला उलजा हुआ है ऐसी कोई बात नहीं है साक्ष हम कोशिश कर रहे हैं कि साक्ष कत्र करें जैसे एक पोस्त मॉटम रिपोर्ट में स्मॉद्रिंग आई है उस बेसे पे हम इस पूरे घटना करम को धाराओं में तर्मीम करें मॉडर की दाराओं में तर्मीम करके उसको investigate किया जाएगा पर जो साक्ष आएगे उस पेड़े गटना को जल से जल workout किया जाएगा उसके बाद उसमें आखके ला किया गया है ना तो उसमें पौईजन का कोई लेख है जो भी वहाँ से विसरा प्रिजर्व किया गया यहां सेंपल्स कलेक्ट किया फ्रेंजिक्ट टीम में उसको फ्रे नाम आएंगे उस बेसिस पर हम आगे कुछ कहने की स्किती में होंगे लेकिन अभी तक चार जो पांच लोग की डेथ हुई है उसमें चार लोगों के मृत्यू का कारण स्पष्ट नहीं है इसी लिए उनका विसरा प्रिज़र्व किया गया है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेय करना ना भूलें हनिवाद